तो दोस्तों 2018 में एक हॉरर साईफाई मूवी आई थी जिसका नाम था a quiet place, जिसको डायरेक्ट किया था John Krasinski ने। इस मूवी ने अच्छा खासा बिजनेस किया एंड बहुत ही डिफरेंट टाइप की ये फिल्म थी, जहां पर कुछ अननोन एलियंस ने धरती पर ऑलमोस्ट सभी इंसानों को और शोर मचाने वाली या फिर आवाज करने वाली चीजों को तबाह कर दिया था। तो अब कुछ ही दिनों में यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ मई को एक quiet place 2 रिलीज होने वाली है, जहां पर हमको काफी कुछ इंटरेस्टिंग जानने को मिलेगा। बट उससे पहले मैं आज की वीडियो में पार्ट टू के लिए एक trailer breakdown plus story prediction करना चाहूंगा, ताकि हम इस फिल्म को और डीपली समझ सकेंगे। अब दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसको दस हजार लाइक्स दे देना, ताकि मैं पार्ट वन को भी एक्सप्लेन कर दूंगा, वो भी पार्ट टू के आने से पहले ही। और बस एक चीज लिख देना कि पार्ट वन की explanation चाहिए अभिषेक भाई। तो पार्ट वन मूवी की शुरुआत डे 89 से हुई थी, जहां पर हमको हर तरफ तबाही दिखाई गई थी। हमको ऐसा लगता है कि मानो एक भयानक तूफान आया हो और सभी इंसानों को अपने साथ खींच कर ले गया। बट असल में ये तूफान एलियंस थे जो कि मीटियोराइट्स के जरिए ट्रैवल करके धरती पर आ गए थे। ये बात Director ने कंफर्म करी है और पार्ट टू में इसकी और भी ज्यादा डिटेल्स दिखाई जाएंगी। इनफैक्ट पार्ट टू के trailer के अंदर भी हम देख सकते हैं कि बैकग्राउंड में एक मीटियोराइट धरती पर आके गिरता है। तो trailer और मूवी के हिसाब से मेनली ये एक फैमिली के बारे में है, जिसके अंदर ली अपनी पत्नी इवेलिन, बड़े बेटे मार्कस, डेफ बेटी रीगन और छोटे बेटे बो के साथ में शहर में कोई शॉपिंग करने आए होते हैं। And let me tell you an interesting detail, यहाँ पर जो रीगन है वो रियल में एक डेफ बच्ची हैं और उन्होंने ही सभी को यहाँ पर साइन लैंग्वेज सेट पर सिखाई थी। खैर trailer की शुरुआत में हमको डे वन दिखाया जाता है कि ये सब शुरू कैसे हुआ। ली एक शॉप में एंटर करता है जिसका नाम लार्किन्स मार्केट होता है। वहां पर वो शॉपिंग कर रहा होता है, जहां पर बैकग्राउंड में हमको वही एरोप्लेन दिखाया जाता है जिसके कारण से उसके छोटे बच्चे बो की मौत हुई थी। ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग डिटेल है, सोचा कि आपको बताता चलूं। खैर अब ली शॉप ओनर और एक ओल्ड लेडी न्यूज को नोटिस करते हैं कि शहर में कुछ अजीब सा हो रहा है, जिसके चलते जब ली शॉप से बाहर आकर अपनी बेटी रीगन को कार में बैठाता है तो वो पुलिस से बात करने जाता है, लेकिन तभी अचानक से ही पुलिस कार पर इनमें से एक क्रीचर सायरन को सुनकर उस पर हमला कर देता है। चारों तरफ भगदड़ मच जाती है। एंड खास बात यह है कि इवलिन और ली अलग अलग कार्स में शॉपिंग करने आए थे। मे बी रीगन अलग जाना चाहती होगी या फिर कोई और रीजंस भी हो सकते हैं। एज अलग अलग trailers को एनालाइज करने के बाद में ये सीन साइमल्टेनियसली घट रहे हैं। इविलिन के साथ में मार्कस और बो होते हैं। अचानक से ही हर तरफ उसको भी केओस नजर आता है और रेडियो भी ठीक से काम नहीं करता, जो कि इस मूवी की सबसे गहरी डिटेल है इन एलियंस के बारे में। ऐसा इसलिए क्योंकि रेडियो फ्रिक्वेंसी से इन एलियंस को हर्ट होता है, जैसा कि पार्ट वन के एंड में हमने देखा था। तो इन एलियंस ने सबसे पहले रेडियो स्टेशंस को ही तबाह किया होगा, तभी तो वो पार्ट वन में किसी से भी कांटेक्ट नहीं कर पा रहे थे।
इवलिन की आँखों के सामने ही एक एलियन हॉर्न बजती कार को तोड़ देता है और एक बस से भी एलियन निकलकर इनकी तरफ़ बढ़ने लगता है, जिससे इनको एक बात तो समझ आ गई थी कि आवाज़ से ये एलियंस हंट करते हैं। तो डे वन से लेकर डे 88 तक यही सब हुआ होगा और इन्होंने छुपने का ठिकाना ढूंढा होगा जिससे ये लोग बच सकें। अब इस मूवी के अंदर सभी लोग अपने घरों के अंदर ही फंस गए थे, बेसिकली क्वारंटीन हो गए थे। तो ऐसे माहौल में ना ही कोई एंटरटेनमेंट था और ना ही कोई काम या फिर पैसा कमाने का साधन। और ये सिचुएशन आज के सी नाइनटीन के वर्ल्ड से काफी मिलती जुलती है। सिचुएशन तो आप जानते ही हैं, हर कोई परेशान है और पैसा कमाने का साधन भी कम हो गया है। बट डोंट वरी गाइस, आप ऐसी सिचुएशन में भी CashKaro App का इस्तेमाल करके घर बैठे पैसे कमा सकते हैं। अब CashKaro App एक ऐसी बेहतरीन एप्लीकेशन है, इसके जरिए आप ऑनलाइन साइट्स पर शॉपिंग करके कुछ पैसे भी कमा सकते हैं, यानी कि शॉपिंग भी एंड पैसा भी। एंड मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग ऑनलाइन रिचार्ज या शॉपिंग जरूर करते होंगे। अगर आप Amazon, Flipkart, Ajio, Myntra जैसी वेबसाइट्स का इस्तेमाल करते हैं तो आपको CashKaro ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि CashKaro App आपको हर एक परचेस पर रियल कैशबैक देता है। यकीन नहीं होता ना? चलो मैं आपको बताता हूं कि कैसे। सबसे पहले आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और रजिस्टर करते ही आपको पच्चीस रुपीस का बोनस मिलेगा। या फिर आप Playstore से जाकर इस ऐप को डाउनलोड करके मेरा कोड GHOST25 का इस्तेमाल करके भी पच्चीस रुपीस को पा सकते हैं। मतलब साइन इन हुआ ही है और पैसे आ गए। खैर अब आप नॉर्मली जैसे शॉपिंग करते हैं वैसे शॉपिंग करिए, like Flipkart, Amazon, mobile recharge इत्यादि। बट मैं अमेजॉन से यहाँ पर कुछ शॉपिंग कर लेता हूँ। अब आपको बस यहाँ पर ऑरेंज बटन पर क्लिक करना है। अब बस ऑर्डर सक्सेसफुल होते ही आप जैसे ही CashKaro App में देखेंगे तो आपको कैशबैक मिल चुका होगा। जब आपका कैशबैक कंफर्म हो जाए तो आप इसको सीधा अपने bank account में ट्रांसफर कर सकते हैं या फिर आप इसको अमेजॉन वाउचर में कन्वर्ट भी कर सकते हैं। दोस्तों आप CashKaro से 1500 से ज्यादा वेबसाइट्स पर जाकर शॉपिंग भी कर सकते हो। एंड सबसे बढ़िया बात यह है कि यहाँ पर रतन टाटा जी ने भी इन्वेस्ट कर रखा है। तो देरी किस बात की है, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से CashKaro App को डाउनलोड करें और लाभ उठाएं। उसके बाद ये लोग एटी नाइन्थ डे पर, यानी कि जहां से पार्ट वन शुरू हुआ था वो हमको दिखाया गया था। तो यहाँ पर पार्ट टू के अंदर एक बेसिक बैकग्राउंड और उन 88 डेज में क्या हुआ था वो देखने को मिलने वाला है। खैर एटी नाइन्थ डे ली फैमिली के लिए दर्दनाक था, एज उसी दिन उस स्टूपिड एरोप्लेन टॉय की वजह से इनके छोटे बेटे बू की मौत हो गई थी। शोर मचने से एलियन ने उसको मार दिया था, जो कि काफी ज्यादा क्रूअल सीन था। अब यहाँ पर रीगन इस चीज का दोषी खुद को मानती थी क्योंकि उसी ने उसको वो एरोप्लेन चुपके से दे दिया था। देन फिल्म सीधा डे 472 पर आती है, जिसके कुछ ही दिनों के बाद में इवलिन एक बच्चे को जन्म देती है और वो उसको एक oxygen connected sound proof box में रखती है ताकि बच्चा रोए भी तो आवाज ना आए। एंड पार्ट टू के trailer के अंदर एक और खास बात है कि जब इवलिन चलती है तो वो अपनी गोदी में एक टॉय को लेकर चलती है ताकि और लोग अगर उसको देखें तो उनको ये लगे कि उनके पास में बेबी है और बॉक्स में कुछ भी नहीं है। या फिर वो शोर मचाने वाला टॉय भी हो सकता है जो कि उन एलियंस को डिस्ट्रैक्ट कर सके।
अब पार्ट वन के एंड में ली अपनी फैमिली को बचाने के लिए खुद की कुर्बानी दे देता है और एंड में रीगन को यह समझ आता है कि जो हियरिंग डिवाइस उसके पिता उसके लिए बना रहे थे, वो उसके साथ साथ इन एलियंस को भी हर्ट कर सकता है। अब बस एंड में इविलिन एक एलियन को मार डालती है और ये सभी लोग बाहरी दुनिया में और लोगों को बचाने के लिए निकल पड़ते हैं। तो दोस्तों, ये तो हो गई पास्ट की बातें। अब पार्ट टू वहीं से शुरू होगा जहाँ से पार्ट वन खत्म हुआ था। trailer के हिसाब से हम पार्ट टू में ये देखते हैं कि इनका बाण और घर सब कुछ जल गया है। तो ये सभी लोगों की मदद करने के लिए बाहर निकल चुके हैं। ये एक जगह पर एंटर करते हैं जहाँ पर एलियंस के लिए एक ट्रैप था, बट अनफॉर्चुनेटली इवलिन का पैर उस पर पड़ जाता है, जिससे काफ़ी ज़्यादा शोर होने लगता है और एलियन इनकी तरफ़ हमला करने के लिए बढ़ने लगते हैं। हम एक स्नाइपर को भी देखते हैं जो कि एलियन की उम्मीद में था, लेकिन उसको इवलिन दिखती है। ये लोग अंदर भागते हैं और एलियन इनका पीछा करता है, बट तभी एक न्यू कैरेक्टर की एंट्री होती है जिसका नाम एमिट होता है। ये इनको बचा तो लेता है, लेकिन इसी बीच मार्कस के पैर में चोट आ जाती है। अब एमिट अपनी स्टोरी बताता है कि वो एक आइलैंड पर रहता था जहाँ पर काफ़ी तबाही हुई थी। उसने अपने बच्चे और बीवी को भी खो दिया, जिसके चलते उसको कोई भी उम्मीद नहीं है और इवलिन को भी यहाँ पर नहीं आना चाहिए था। बट तभी इवलिन उसको ये बताती है कि अभी भी कुछ लोग हैं जिनको बचाया जा सकता है। वो अपने न्यू बॉर्न बेबी को भी दिखाती है। मे बी वो एमिट से रिक्वेस्ट करेगी कि वो इस एरिया में उनको रहने दे और जाकर बाकी सभी को बचाए जो कि उसके खास हैं या फिर जानने वाले हैं। वो उसको ये भी बताएगी कि कैसे इन एलियंस को मारा जा सकता है। इन एलियंस को सर्टेन फ्रीक्वेंसी से दिक्कत होती है एंड एमेट ऐसा करेगा भी क्योंकि एक सीन के अंदर हम ये देख पाते हैं कि एमेट और रीगन रेडियो स्टेशन जाकर इस फ्रीक्वेंसी को एम्पलीफाई करना चाहते हैं। एमेट पक्का उस आइलैंड पर वापस जाएगा अपने लोगों को बचाने के लिए। वहाँ पर हमको एक और कैरेक्टर की एंट्री होते हुए भी दिखाई देगी जिसका रियल नाम यहाँ पर बताया नहीं गया है। फ़िल्म में उनको बस मैन ऑन आइलैंड कहा गया है, जिससे ये बात साबित होती है कि एमेट इसी आइलैंड कम्युनिटी से है और जब उसके बच्चे बीवी मारे गए वो किसी भी कम्युनिटी का हिस्सा बनना नहीं चाहता। एज उसके अंदर डार्कनेस है एंड वो काफ़ी ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल है तो पता नहीं वो किसका साथ देगा। मैन ऑन आइलैंड पर भी ये एलियंस हमला करेंगे एंड आई बिलीव कि वो यहाँ पर मारा जाएगा। अब एमिट से मिलने से पहले भी ये लोग और जगह जाकर सबको बचाने की कोशिश करेंगे एंड उसके बाद भी। सो ये फ़िल्म सर्वाइवल से ज़्यादा एलियन से फाइट, उनके ओरिजिन्स एंड ह्यूमैनिटी को बचाने के बारे में होगी। First film was all about survival, लेकिन ये सर्वाइवल से थोड़ा हटकर होगी। एंड मुझको पर्सनली ऐसा लगता है कि ये एलियन इन्वेजन काफ़ी बड़ा है। लाइक ये जो स्मॉल एलियंस हैं, शायद से ये बड़े एलियंस के लिए इस जगह को प्रिपेयर कर रहे हैं। अगर ऐसा दिखा दिया जाए तो और भी ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। And maybe I mean maybe ये फ़िल्म थ्री पार्ट्स में हो सकती है। लाइक like, हो सकता है कि इवलिन भी मारी जाए, क्योंकि एक सीन में हम देखते हैं कि रीगन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और बड़ी हो गई है, तो थर्ड पार्ट भी आ सकता है।
एंड हमको इस फिल्म के अंदर कुछ ट्विस्ट एंड में देखने को मिल सकते हैं, लाइक इन एलियंस की कोई और कमजोरी भी हो सकती है। हो सकता है कि बची कुची ह्यूमैनिटी एलियन से लड़ने के लिए रेडी हो जाए। इनके पास में एक मैप भी हमने देखा था जहां पर रेड सर्कल के साथ कुछ क्रॉसेस भी थे, तो मे बी वो रेडियो स्टेशन का नक्शा हो सकता है ताकि उन पर्टिकुलर एरिया से इन एलियंस को फ्रिक्वेंसीज के जरिए दूर रखा जा सके। एंड क्रॉस का मतलब ये होगा कि वो पर्टिकुलर रेडियो स्टेशन तबाह हो चुका है, या फिर वो ह्यूमंस की लोकेशन भी हो सकती है। And let me remind you कि यहाँ पर हर एक फ्रीक्वेंसी से ऐसा नहीं होगा, कोई पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी होगी जिससे ऐसा होता होगा and Regan is the key to it. बाकी तो trailer में काफी कुछ फिलर scenes हैं जो कि इनकी जर्नी के बीच में दिखाए गए हैं, लाइक आइलैंड वाले scenes, बस वाला सीन, एलियन से लड़ाई एटसेट्रा। बट गुड थिंग कि इस बार एलियंस काफी अच्छे से स्टार्टिंग में ही दिख जाएंगे and I must say they are ugly as F. And उनका जो मुंह है उसका जो अंदर का हिस्सा है वो ईयर से भरा हुआ है। तो दोस्तों ये थी Ghost Series की तरफ से a quiet Place 2 की story prediction and trailer breakdown. उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो और सब्सक्राइब तो करना बनता ही है ताकि ऐसा इंटरेस्टिंग कंटेंट आपको देखने को मिलता रहेगा। एंड बेल आइकॉन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस को सेलेक्ट कर देना, तभी आप तक सारी की सारी नोटिफिकेशंस आएंगी। अब दोस्तों वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको CashKaro App के बारे में याद दिलाना चाहता हूं, जो कि लिटरली आपको शॉपिंग करने के फ्री पैसे दे रहा है। तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से CashKaro App को डाउनलोड करना बिल्कुल भी मत भूलना। एंड याद रहे कि आप मेरे कोड GHOST25 का इस्तेमाल जरूर करना ताकि आपको पच्चीस रुपीज मिल जाएंगे। आई I mean mean, आप यहाँ पर लिटरली ढेर सारे पैसे बचा सकते हो और हर चीज पर कैशबैक कमा सकते हो। अगर आपको पार्ट वन का explanation चाहिए तो बस आपको वीडियो को लाइक करना है और एक कमेंट करना है कि पार्ट वन explanation चाहिए अभिषेक भाई। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।